गुड मार्निंग स्टुडेंट्स, वेलकम टू टी एसंदा स्कूल, तुड़ें वी विल रीट चैप्टर फिर्थ, स्कूल फॉर अनिमल्स स्टुडेंट्स, अनिमल्स में सोता है जानवर, और स्कूल वो प्लेस जहां पर हम पढ़ने जाता है न, उसको बोलता है स्कूल वो कैसे पढ़ रहे है, माँ पर उनका कौन टीचर है, क्या सिखा रहे है, किस तरीके से वो बात कर रहे है आपस में, इस चैप्टर में हम वो ही डीटेल में थोड़ा पढ़ेंगे, सो लेट स्टार्ट, इस इस स्कूल, यह एक स्कूल है, यह जानवरों के लिए स्कूल है, जानवरों के बच्चे स्कूल आ रहे हैं, स्टूडेंस देखिए, बेबी मिन्स होता है बच्चा, लेकिन यहाँ पर बेबी लिखा है, क्योंकि यहाँ पर मोर दैन वन, एक से ज़्यादा, स्कूल में बहुत सारे बच्चे होते हैं, इसी तरीके से इसी स्कूल में भी दे आ सिटिंग ऑन दा बेंच, वो बेंच पर बेटे हुए हैं, बेंच मिन्स एक ऐसी जगह जो वोड़ी आईरेन की बनी होती है, थोड़ी कम चौड़ी होती है, जिस पर बैठ सकते हैं, आप लोग बैठते हैं, स्कूल में आप पता है, बेंच पर बैठते हैं, उसी तरी दिवें, जिसे हम सारस बोलते हैं न, एक वाइट कलर का होता है, बड़ वो, तो मिस्स क्रेंड हैं वो, और वो उनकी टीचर है, वो, ब्लाक बोर्ड पर लिख रही है, ब्लाक बोर्ड जिस पर हम लिख के आपको समझाते हैं, सारा कुछ है न, टीचर आपको लिख कराती है, वो, ब्लाक बोर्ड, राइटिंग में लिख रही है, she is writing good morning वाल क्या लिख रही है good morning यानि कि सुबा के नमस्ते Mrs. Crane says say good morning Mrs. Crane उन्हें क्या कहती है बोलो good morning the puppy says बाव बाव puppy कौन होता है students puppy होता है dog's baby यानि कि dog जो होता है उनके बच्चे को हम बोलते है puppy तो इसमें क्या है सभी animals अपनी अपनी voice में बोल रहे है वो हम लोगों की तरह तो नहीं बोल सकते हैं तो जो puppies होते हैं उनकी कैसी होती है वो बोलते हैं बाव बाव morning wish करते हैं अपनी उसी language में the kitten says kitten cat's baby यानि कि बिल्ली का बच्चा जो होता है और जो baby crow यानि कि तो एका जो बच्चा होता है वो बोलता है cow cow mrs green goes to the lamb अब mrs green lamb के पास जाती है lamb किसे बोलते हैं हम sheep's baby यानि कि जो बेड होती है उसके बच्चे को बोलते है lamb इसे lamb का हिंदी में meaning होता है memna तो memna के पास जाती है she says बोलती है say good morning बोलो good morning the lamb says तो lamb अपने उसमें ही जो उसका sound है उसी में बोलता है ba ba the calf says calf calf होता है students cow's baby यानि कि गाय का बच्चा वो बोलता है cow की आवाज होती ही न mo mo तो उसका baby भी उसी sound में बोलता है mo mo to the chick and says अब Mrs. Crane किसके पास जाती है chick के पास chick कौन होता है hands baby यानि कि मुर्गी का बच्चा जिसे हम बोल सकते है chooza chooze के पास जाती है और उसे बोलती है say good morning बोलो good morning सब को सिखा रही है न उनकी teacher good morning बोलना तो उसको भी सिखाती है उसके पास जाके the chick says तो chooza बोलता है clock clock अपनी sound में बोलता है वो clock clock Mrs. Crane goes to the duckling अब Mrs. Crane duckling के पास जाती है duckling को न था है ducks baby जो बतक के बच्चे होते हैं उसे हम बोलते है duckling उसके पास जाती है she says good morning वो उसे कहती है बोलो good morning the duckling says तो duckling क्या बोलता है quak quak Mrs. Crane is very happy Mrs. Crane जो है बहुत खुश होती है she says वो बोलती है very good बहुत अच्छे है बहुत बढ़िया all the children have said good morning सभी बच्चे वो बोलता है good morning सभी बच्चे बोलो good morning they have said it in their own way तो वो सभी अपनी अपनी language में उसे बोलते है देखो जैसे कि आप लोग बोलते है good morning तो यहाँ पर animals के बताया गया है कि animals अपनी अपनी sound में कैसे बोलते है तो इस chapter में हमें क्या बताया है animals की sound बताई गई है कि कौन सा animal किस तरीके से बोलता है जैसे chick बोलता है quack quack, तो duckling बोलता है quack quack, इसमें उनकी sound बताई गई है, प्लस आपको इसके साथ ही साथ में animals के जो baby हैं, उनको किस से जानते हैं, क्या word यूज करते हैं English में, जैसे की sheep baby को, ships baby को किस नम से बोलते हैं, lamb, तो hands baby को बोलते हैं chick, इस तरीके से सब भी babies के हमें बताया है कि babies को किस नम से बोलते हैं, साथ में उनकी animals की sound बताई गई है, okay students, now your chapter is over, अब हम इसके difficult words देखते हैं, so difficult words time, इसमें क्या देखेंगे, हम कुछ new words जो आए हैं, जिनका हमें Hindi meaning पता होना चाहिए, वो words हम देखते हैं इसके, तो चलो, start करें, first word is school, तो school जहां हम सी teachers मिलते हैं, हमें पढ़ाते लिखाते हैं, वो होता है, school, babies, babies यानि बच्चे, teacher, अध्यापक जो आपको पढ़ाते हैं, blackboard, board होता है, जिस पर की लिखा जाता है, लिखने के यूज में लेते हैं, teachers, kitten, बिल्ली के बच्चे के लिए बोलते हैं, lamb, मेमने को बोलते हैं, और duckling बतक के बच्चे के लिए यूज करते हैं, now, so students, यह आपके difficult words थे, इस chapter के, now, back access is time, tick the correct answer from the given options, यह आपको options दिये गए हैं, इन में से जो right होगा, उसे हमें right tick करना है, question number first है आपका, who are coming to school, school में कौन आ रहा है, option A, babies, B, animal babies, C, birds, so students, हमने इस chapter में animal babies के बारे में पढ़ा हैं, इसलिए option B पे हम right tick करेंगे, animal babies पे, okay, question two, who is Mrs. Crane, option A, doctor, B, headmaster, C, teacher, आपको बताना है कि Mrs. Crane कौन है, तो option C, teacher पे right tick करना है आप लोगों को, question three, animals babies are sitting on the dash, animal babies कहाँ पर बैठे हुए हैं, option A, chair, B, tables, C, benches, तो answer, right answer कौन सा है इसका students, C, benches, इस पे tick कर लेना है आपको, now next question, answer the following questions, question number one, who is the teacher, answer, Mrs. Crane is the teacher, question two, question two, what is she writing, answer, she is writing, good morning, question three, where are the animal babies going, answer, the animal babies are going to the school, question four, what does the lamb say, answer, the lamb says, baba, next question, match the following voices, with the animals and birds, who says these, आपको इसमें animal की voices बताई गई हैं, और birds या animals बताई गई हैं, उनको match करना है कि किस की कौन सी voice है, first number का आपको दिया है, cow, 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 cow किस की होती है, crow से match करेंगे, second, bah, bah, lamb से match होगी, third, meow, meow, kitten से match करना है आप लोगों को, fourth, wow, wow, puppy से match होगा, fifth, more, more, इसे हम cow से match कर देंगे, cluck, cluck, ये chick से match होगा, students, and quack, quack, duck से होगा, fine, students, next आपका है, write five words ending with c, k, इसमें जो भी हम spelling fill करेंगे, ये हमें picture शो की गई है, five picture शो की गई है, उनमें हमें spelling लिखनी है, बट ये ये सोचना है, कि उनके last में c, k होना चाहिए, तो first pick के according, उसमें आएगा chick, c, h, i, c, k, chick, next is frock, f, r, o, c, k, frock, the next clock, c, l, o, c, k, clock, next, n, e, c, k, neck, and last is d, u, c, k, duck, fine, students, तो ये आपकी back exercise भी finish होगा इस chapter की, and I hope you all are understand this chapter very well, next में हम आपको इसको written work करने के लिए pdf send कर देंगे, till then take care, thank you